जय श्री राम का नारा लगाने मुझे कोई आपत्ति नहीं है। जय श्री राम, भारत माता की जय। क्या फ़र्क पड़ता है? ये योगी जी का उत्तर प्रदेश है, अखिलेश जी का उत्तर प्रदेश नहीं है, जिसमें डरने की ज़रूरत होगी। जय श्री राम का नारा लगाने से कौन हिंदू बनता है? कुछ लोग अल्लाह अकबर कहते हैं, हिंदू लोग अल्लाह अकबर बोलते हैं, वो थोड़ा ही मुसलमान बन गए। जय श्री राम मेरे दिल में बसते हैं, कोई हिंदू हिंदुओं के थोड़ा ही है जय श्री राम, हमारे भी हैं, हमारे दिल में बसते हैं सर।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का BGT न्यूज़ नेटवर्क पर और मैं हूं आपके साथ विपिन चौधरी। आज हमारे साथ एक बहुत ही खास मेहमान सरफराज हकीम मौजूद हैं। सरफराज हकीम की यदि हम बात करें तो अभी कुछ दिन पहले मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने देवबंद में एटीएस कमांडो सेंटर का शिलान्यास किया है। उनकी rally में सरफराज हकीम मौजूद थे और वहां पर जय श्री राम, वंदे मातरम, भारत माता की जय के इन्होंने नारे लगाए। जय श्री राम, भारत माता की जय और वंदे मातरम के नारे एक मुस्लिम युवक के द्वारा लगाए जाने के पीछे आखिर मंशा क्या है, यही जानने के लिए आज हम इनके पास पहुंचे हैं। सरफराज हकीम जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका BGT न्यूज़ नेटवर्क पर।
धन्यवाद सर आपका बहुत बहुत।
श्री राम के नारे से इतना प्यार आखिर क्यों?
देखिए सर, श्री राम मेरे दिल में बसते हैं, मैं उनका सम्मान करता हूँ। लाखों करोड़ों लोगों की आस्था है, लाखों करोड़ों लोगों के दिलों में बसे हैं, मैं उनका सम्मान करता हूँ। और इस नारे को जाति धर्म के नाम से ना जोड़े। कुछ कट्टरपंथी लोग हैं जो इस नारे को धर्म के, जाति धर्म के नाम से जोड़ने का कम, काम करते हैं। जय श्री राम का नारा लगाने मुझे कोई आपत्ति नहीं है। जय श्री राम, भारत माता की जय।
Yogi Adityanath जी से इतना लगाव क्यों? भारतीय जनता पार्टी से इतना लगाव क्यों?
देखिए सर, Yogi Adityanath जी मेरे दिल में बसते हैं, मेरे प्रिय नेता हैं। भारतीय जनता पार्टी मेरे दिल में बसती है, मेरी प्रिय पार्टी है। Yogi Adityanath जी ने उत्तर प्रदेश के अंदर बहुत अच्छे अच्छे काम किए हैं। कुछ लोग कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी मुस्लिम विरोधी पार्टी है। मैं उन कट्टरपंथी लोगों से कहना चाहता हूं कि इस तरह की नफरत की राजनीति करके मुस्लिमों को बहकाने का, भटकाने का काम ना करे। भारतीय जनता पार्टी ने बहुत काम किए, ऐसा कोई काम बता दो जो मुसलमानों के खिलाफ हो, कोई सड़क बनाई हो उस पर किसी मुसलमान को चलने से रोका गया हो, राशन मिल रहा है किसी मुसलमान को ये कहा गया हो कि आप राशन ना लो, आवास मिल रहा है किसी मुसलमान को ना दिया गया हो। ये मुस्लिम विरोधी पार्टी नहीं है, मुस्लिम हितैषी पार्टी है। कुछ कट्टरपंथी लोग जो हैं, जो समाज को बांटने का काम करते हैं, वो इस तरह की बात बोलते हैं।
सरफराज हकीम जी, अब सवाल ये है कि आपने जय श्री राम का नारा लगा दिया, वंदे मातरम बोल दिया, भारत माता की जय बोल दी, अब आपको धमकियां भी मिलेंगी और फतवे भी जारी होंगे।
देखिए सर, मैं इन धमकियों से नहीं डरता।
धमकियाँ मिल रही हैं मुझे बहुत, क्या करेंगे धमकी देने से? मैं उनकी धमकी से थोड़ा ही डरता हूँ। भारतीय जनता पार्टी का कार्य करता हूँ और आज के टाइम में नए उत्तर प्रदेश में अगर अब भी मुझे डरने का, डराने का काम किया जा रहा है तो मैं समझता हूँ वो लोग बेवकूफ़ हैं। उत्तर प्रदेश योगी का उत्तर प्रदेश है, हमारा उत्तर प्रदेश है और इस नए उत्तर प्रदेश में किसी को भी, मुझे नहीं बल्कि किसी भी मुसलमान को, किसी भी हिंदू को, किसी भी सिख को, किसी भी ईसाई को नए उत्तर प्रदेश में डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। धमकियाँ मिल रही है, देने दो, क्या फ़र्क पड़ता है? ये योगी जी का उत्तर प्रदेश है, अखिलेश जी का उत्तर प्रदेश नहीं है जिसमें डरने की ज़रूरत होगी।
आप एक बात बताइए, ये कौन लोग हैं जो आपको धमकियां दे रहे हैं? जय श्री राम का नारा एक मुस्लिम युवक ने यदि लगा दिया तो इनको ऐतराज क्यों है? कौन लोग हैं ये?
देखिए, जो राम जी हैं कोई हिंदुओं के राम थोड़ा ही हैं, सभी के राम हैं, हमारे राम हैं, हमारे दिल में बसते हैं। मुझे नारा लगाने में कोई आपत्ति नहीं है। जी।
इस्लाम से खारिज कर दिए जाओगे?
नहीं सर, इस्लाम से खारिज कैसे कर दिए जाएंगे ये बता? नारा लगाना कोई गलत बात थोड़ा ही है। नारा लगाते हैं हम जी, लगा दिया मैंने नारा, जय श्री राम।
जो नारायण त्यागी बन गए हैं वसीम रिजवी जी, उन्हें भी इस्लाम से खारिज कर दिया गया है, उनके खिलाफ भी काफ़ी फतवे जारी हुए। कहीं आप भी हिंदू धर्म की तरफ तो नहीं बढ़ रहे हैं? हिंदू धर्म कबूल करोगे क्या?
नहीं सर, ऐसी कोई बात नहीं है। जय श्री राम का नारा लगाने से कौन हिंदू बनता है? कुछ लोग अल्लाह अकबर कहते हैं, हिंदू लोग अल्लाह अकबर बोलते हैं, वो थोड़ा ही मुसलमान बन गए। ये तो कुछ कट्टरपंथी लोग हैं जिस तरह का समाज को बांटने का काम करते हैं। वसीम रिजवी ने अपने दिल से, अपने दिमाग से, देखिए भारत स्वतंत्र भारत है, सबको अधिकार है, कोई कुछ भी कर सकता है इस भारत में। उन्होंने अपने मन से, अपने तन से सनातन धर्म कबूल किया है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि इस्लाम खारिज कर देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं।
आप एक बात बताइए, आप तो मुस्लिम होकर भारतीय जनता पार्टी की बात कर रहे हैं, लेकिन समाजवादी पार्टी का बड़ा दावा है मुस्लिम वोटों पर। समाजवादी पार्टी कहती है कि मुस्लिमों का भला हमने किया है। आपको क्या लगता है, समाजवादी पार्टी की सरकार रही है, मुस्लिमों का कुछ भला हुआ कि नहीं, या सिर्फ वोट बैंक के रूप में आपको इस्तेमाल किया गया?
देखिए, समाजवादी पार्टी ने आज तक मुसलमानों को वोट की राजनीति के लिए इस्तेमाल किया है। अखिल वो अखिलेश जी जो हैं मुख्यमंत्री बने उत्तर प्रदेश के, उन्होंने मुसलमानों को कोई काम नहीं किया। मैं कह रहा हूँ, खुले मन से कह रहा हूँ, किसी के दबाव में नहीं कह रहा हूँ। अखिलेश जी ने हमेशा मुसलमानों का मसीहा बनकर उनके वोट की राजनीति की है, वोट की राजनीति का काम, वोट की राजनीति करने का काम किया है। जी।
ओवैसी जी भी यहाँ पर चुनाव मैदान में उतर चुके हैं, उत्तर प्रदेश में कई सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। वो भी कह रहे हैं कि मुस्लिम समाज का असली रहनुमा तो मैं हूँ, मुस्लिम समाज का भला तो मैं करता हूँ, और जहाँ मुस्लिम समाज का उत्पीड़न होता है मैं ही आवाज़ उठाता हूँ।
नहीं सर, ऐसी कोई बात नहीं है। स्वतंत्र भारत है, सबको अधिकार है, इसमें कुछ भी कर सकता है। कोई चुनाव लड़ने आ रहे हैं तो आए, अपनी किस्मत आजमाए। रही बात मुस्लिमों के मसीहा बनने की, ओवैसी भी दावा कर रहे हैं मुस्लिमों का मसीहा बनने की, अखिलेश जी भी दावा करते हैं, यहाँ तक कि मायावती जी भी कहती हैं कि मैं मुस्लिमों के हितों में काम करती हूँ। ऐसा कुछ भी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी में बहुत मुसलमान जा रहे हैं, बहुत मुसलमानों के फ़ायदे हुए। अब की बार भारतीय जनता पार्टी को लगभग लगभग थर्टी परसेंट वोट मुसलमान करेगा। मुसलमानों के बहुत फ़ायदे हुए। ट्रिपल तलाक का बिल पास हुआ। ट्रिपल तलाक में ऐसा हुआ करता था पहले मुस्लिम महिलाओं को, हमारी माँ बहन बेटियों को एक सऊदी अरब से बैठ के थोड़ी बहुत ही गलती के ऊपर वहाँ से फ़ोन पे बैठ के तलाक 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 करके उनकी ज़िंदगी को बर्बाद किया जाता था। आज ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारी बहन बेटियाँ बिल्कुल सम्मान के साथ रह रही हैं, दर दर भटकने की उन्हें कोई ज़रूरत नहीं है, ना कोई दर दर भटक रही है। जी।
सरफराज हकीम जी, आप एक बात बताइए, आप जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं, श्री राम के प्रति वास्तव में मन में सच्ची श्रद्धा है या लोकप्रिय होना चाहते हो?
जी। नहीं सर, लोकप्रिय इसमें क्या होना, राजा वो जय श्री राम का नारा आस्था का प्रतीक है। मैंने आपको बोल दिया कि आस्था का नारा है और लाखों करोड़ों लोगों की आवाज़ है, लाखों करोड़ों लोगों की आस्था का प्रतीक है। मैं जय श्री राम मेरे दिल में बसते हैं, कोई हिंदू हिंदुओं के थोड़ा ही है जय श्री राम, हमारे भी हैं, हमारे दिल में बसते हैं सर, इसमें कोई आपत्ति नहीं है मुझे।
मुस्लिम समाज के कुछ लोग ये भी कहते हैं कि राम तो हमारे पूर्वज हैं।
जी राम हमारे पूर्वज, मैं कहता हूँ राम मेरे पूर्वज हैं, मैं उनका वंशज हूँ। जी।
तो ये थे हमारे साथ में सरफराज हकीम, जिन्होंने जय श्री राम का नारा लगाने के विषय पर अपनी राय रखने का काम किया है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। इसके साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए।
इस खबर को अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो जरूर कीजिए और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को यूट्यूब पर जाकर अभी सब्सक्राइब कीजिए।